Welcome friends, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म MPS Motivators पर। Myself Mukesh Kumar Pandey. So well friends, आज के सेशन में हम लेकर हाजिर हैं बीपीएससी प्रधान शिक्षक भर्ती परीक्षा 2024 के लिए अथवा नियोजित शिक्षकों के लिए सक्षमता परीक्षा सेकंड, इन दोनों परीक्षाओं के लिए लैंग्वेज पेपर इंग्लिश से आज के सेशन में हम लेकर हाजिर हैं Antonyms, जिसको हम लोग हिंदी में विपरीतार्थक शब्द भी कहते हैं अथवा विलोम शब्द कहते हैं। सो वेल फ्रेंड्स, जैसा आप सबको पता है, जो सिलेबस है उस सिलेबस में इंग्लिश एंड हिंदी दोनों लैंग्वेज से क्वेश्चंस रहते हैं। तो हमने आज के सेशन में लैंग्वेज पेपर इंग्लिश लिया है और इंग्लिश में हमने Antonyms, विलोम शब्द। तो आइए देखते हैं आज के सेशन में लगभग एट टू टेन अंग्रेजी वर्ड्स और उनके Antonyms. तो आगे बढ़ने से पहले एक बार गुजारिश है आप सभी से, अभी तक हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से जो फ्रेंड्स नहीं जुड़े हैं, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। घर बैठे अपनी प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी एकदम इजी वे में कीजिए। चलिए आज की शुरुआत करते हैं कुछ अंग्रेजी के वर्ड्स और उनके Antonyms के साथ। Well friends, there are four words, चार वर्ड्स अंग्रेजी के और उनके Antonyms. आइए शुरुआत करते हैं word number first. So this is the word number first, tornado. और ये फर्स्ट वर्ड जो मैंने लिखा है टोर्नाडो, जिसका हिंदी तूफान कहिए, चक्रवात कहिए। Antonyms देखेंगे, पीस, शांति, काम, शांति, स्थिरता। तो टोर्नाडो का फर्स्ट पीस एंड काम। तो देखा जाए तूफान, चक्रवात, बवंडर, इसका अगर हम Antonyms पर जिक्र करें तो पीस होगा, काम होगा, एकदम सटीक। आइए वर्ड नंबर टू, सोलिसिट, प्रार्थना करना, विनती करना, रिक्वेस्ट जो बोलते हैं हम लोग इंग्लिश में, उसी को सोलिसिट बोलते हैं। देखते हैं Antonyms, प्रोटेस्ट, विरोध करना, अपोज, विरोध करना। तो ये दोनों वर्ड एकदम सटीक है, अपोज भी लिख सकते हैं, प्रोटेस्ट भी लिख सकते हैं। तो सोलिसिट का Antonyms प्रोटेस्ट या oppose. Now word number three, refute, खंडन करना, गलत साबित करना या गलत बताना। देखते हैं Antonyms, प्रूव या कंफर्म। प्रूव साबित करना यानी कि कंफर्म सही ठहराना। हिंदी देखेंगे गलत बताना, रिफ्यूट का हिंदी गलत बताना, इंग्लिश देखेंगे कंफर्म यानी कि सही ठहराना। And now the word number four, इंडिक्ट, दोषी ठहराना। तो इंडिक्ट का अगर देखते हैं Antonyms, एक्विट, बरी करना, फ्री, छोड़ देना। तो आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, चलते हैं वर्ड नंबर 5 टू 10। आगे बढ़ते हैं, 5 नंबर से देखते हैं आगे कुछ और इंग्लिश के वर्ड्स और उनके antonyms. Now look on the board, the word from 5 to 8, क्रम संख्या 5 से 8 के लिए कुछ वर्ड्स और उनके Antonyms. चलिए देखते हैं वर्ड नंबर 5, स्वेलो। स्वेलो मतलब निगलना, सीधे किसी चीज को सिंपल वर्ड में कहे घोट जाना यानी निगल जाना, उसको स्वेलो बोलते हैं। नाउ देखते हैं Antonyms, वोमिट, बाहर फेंक देना, इजेक्ट, बाहर करना। Now word number 6, prolong, लंबा खींचना, समय बढ़ाना, विलंब करना या देरी करना भी कह सकते हैं। देखते हैं Antonyms, कर्टेल यानी छोटा करना, कम करना, शॉर्टेन उसका भी हिंदी छोटा करना। Now word number 7, reproach, डांटना, फटकारना। देखते हैं Antonyms, एक्लेम, अप्रूवल, ये दोनों वर्ड एकदम सटीक है Antonyms के लिए। एंड वर्ड नंबर 8, ट्रूएंट, कामचोर, आवारा, मानसिक रूप से विक्षिप्त या पागल भी कह सकते हैं। देखते हैं Antonyms, एक्टिव, एनर्जेटिक, ये दोनों वर्ड Antonyms के लिए परफेक्ट है। सो वेल फ्रेंड्स, आज के सेशन में from word number first to word number 8, यानी वर्ड नंबर 1 से लेकर के 8 तक, ये टोटल 8 वर्ड्स इंग्लिश का जिसका Antonyms आपके सामने रहा। आशा करते हैं आज का जो हमारा सेशन है इंग्लिश पेपर के लिए, खासकर Antonyms के लिए, आपके परीक्षाओं के लिए, चाहे वो बीपीएससी से रिलेटेड कोई परीक्षा हो या सक्षमता परीक्षा हो या फिर आपके सीटेट हो या फिर आपके अन्य किसी प्रकार का कोई भी प्रतियोगिता परीक्षा हो जिसमें इंग्लिश पेपर एक लैंग्वेज के तौर पर अगर उसमें है, तो हमारा आज के सेशन रामबाण होगा आपके लिए। तो याद कीजिए आज के 8 वर्ड्स और उनके Antonyms. निश्चित रूप से आपका परीक्षा में एक प्रकार से चार चांद लगेगा। आज का अगर यह सेशन अच्छा लगे तो निश्चित रूप से आज के वीडियो देखें, लाइक करें, पॉजिटिव कमेंट्स करें, अपने फ्रेंड सर्किल में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में कुछ इसी तरह के Antonyms एंड सिनोनिम्स के अंग्रेजी के अलग-अलग वर्ड्स के साथ आपके परीक्षाओं के लिए। देखते रहिए MPS Motivators. Thank you, thank you very much.